How many different words can be formed with letter of the word Sunday? How many of the words begin with N and how many begin with N and end with Y? तो अगर हम देखेंगे Sunday, तो इस पेलिंग के होती है इसकी S-U-N-D-A-Y तो अगर हम इसमें देखेंगे तो इसमें क्या है? Six letters है हमारे पास में, किते letters है? Six letters, okay? तो अगर six letters हैं इसमें, है ना, simply six letters है हमारे पास में तो हमारे जितने भी words बनेंगे वो भी क्योंगे? Six letters क्योंगे? तो हमारे पास में positions कितनी open है? One, two, three, four, five and six Six letters के लिए six positions अब अगर हम ध्यान से देखें, यह first position है, यहाँ पे six letters है Six में से कोई सा भी आ सकता है, तो कितनी possibilities है? Six अब एक letter हमारा first position पे आ चुका है, तो अब हमारे पास में second position के लिए कितनी letters बचे? Six minus one फिर यहाँ पर भी एक letter आ गया, ओके? Then हमारे पास में two letters use हो चुके, तो यहाँ पे कितनी बचेंगे? Six minus two Then एक यहाँ पे आ गया, यहाँ के लिए कितनी हो चेंगे? Six minus three Then एक यहाँ पे use कर लिए हमने, बचे कितनी? Six minus four तो यहां के लिए हमारे पास कित्ते option होंगे, only 6-4, अब एक यहां भी use के लिए, तो last में हमारे पास में के वल एक बचेगा, क्योंकि 5 हम use कर चुके हैं, last वाला, तो ऐसे हमारे 6 letters use हो चुके, तो कित्ते options हैं, first place के लिए 6, second के लिए 5, third के लिए 4, fourth के लिए 3, और fifth के लिए second, और last के लिए 1, तो हमारे पास में total कित्ते words बन सकते हैं, 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1, तो number of words किससे हो सकते हैं, number of words, यह जागा इनका continuous multiplication, और वो किसके कुल जागा, 600 factorial के equal, अब इन में से कितने words begin with n होंगे, तो begin with n के लिए हमें एक specific condition apply करने पड़ेगी, वो क्या होगी, हमारे पास मे अभी भी places कितनी है, 6 places है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब इसमें first place पे क्या है हमारा, first place पे n आ गया है, ठीक है, तो अब 5 letters है, तो second position पे कितने letters हो सकते हैं, 5, similarly, next पे कितने हो जाएंगे, हम 2 use कर चुके है, तो 5 में से हम एक use कर चुके है, तो 5 minus 1, then 5 minus 2, then 5 minus 3, और यहां पे कितने हो लास्ट में आपर पास में, 5 minus 4, तो इंडिटली कर जाएंगे, 5, 4, 3, 2, 1, तो number of letters कितने हो जाएंगे, number of words, sorry, number of words begins with n, तो जाएंगे, begins with n वाले कितने हो जाएंगे, 5 factorial, because 5 into 3 into 5, 4, 3, 2, 1 का multiplication क्या हो जाएगा, it is equal to 5 factorial, now, अब हमें last question है, जिसमें given है, कि start हो b से, और end हो किसे, किसे, end हो y से, तो ऐसे कितने हो सकते हैं, see, यह end से start होने वाले तो हमारे पास में कितने हो गए, 5 factorial, अब end होने वाले देखते हैं, 5, हमारे पास में opening कितनी है, 6 है, तो पहली के लिए कितना है, हमारे पास में, end fix है, फिर यहाँ पर किता fix है? y fix है तो किता option हो गए यहाँ पर? 4, 3, 2, 1 तो total possible words किता हो सकते हैं 4 x 3 x 2 x 1 which is equal to 4 factorial तो हमारा first option का answer था 6 factorial second का था 5 factorial, third का या 4 factorial because इसमें n और y दूनों ends पर fix हैं तो 4 letters को किते ways में हम rearrange कर सकते हैं? 4 factorial ways में यहाँ बर्णारXT